हलो फ्रेंड्स आज मैं सरोसती पुजा का चोटा सा ब्लोग बना रही हूँ यह है हमारे मंदीर घर यानि की घर के मंदीर घर वो मैं आपको दिखा रही हूँ तो देखिए मेरा जो मंदीर घर है यहापे पुजा का तैयारी कर ली है मैंने अभी शुभा का नौ बज रहा है तो अभी मैं मूर्ती को हम लोगों मूर्ती है सरोसुती मा है तो यह पत्थर का मूर्ती है तो यह हमारे घर में रहते हैं तो पूरा साल बर रहते हैं हम लोग भी सर्जन नहीं करते हैं पत्थर का मूर्ती एक्तम तो नहादो के सुबह हमको साफ करके साल में एक बार नहाद तैयारी फैल बगेडा और जो पुजा का सामान है. अभी भी पंडिट जी नहीं आये तो अभी हम सब तैयारी करके बैटे हैं. क्योंकि पुजा का टाइम है 9 बजने के बाद. टाइम अभी ही शुरू हुआ है. लेकिन पंडित जी थोड़े और भी पुजा करने के बाद आएंगे तब ही हम लोग तयार करके देखे हैं और आपको थोड़े से दिखाने की कोशिश कर दियूँ यह हमारी घर के मंदीर घर है और थोड़े से बाहर में दिखा देती हूँ तो यह मैं हूँ तो सेकंड फ्लोड पर अभी पंडीची आच चुकिए है पंडीची पुजा कर रहे हैं और यहां हमारे घर के छोटे-छोटे बच्चे सभी मेरे घर के नहीं है पास वाले अगल वगल के भी सब लोग आया थे पुजा में सामिल होने में पुजा का पुस्पान जली होता है भोगी देनी के लिए तो अभी मैं सब के इंट्रेस्टिंग जीस आपको दिखाऊंगी कि यह लोग जब मंतर पैढ़ेंगे न और यह हैं हमारे घर के सबसे छोटे मेंबर मेरे देवर के बेटा सबसे छोटा मेंबर घर की मेंबर है अभी इसका हुआनी हान नहीं हुआ है चोटा है सबसे इसका पहला है यह सरसुति पूजा तो यह भी एकदम पंजाबी लगाए य mister आपको अब दिखाऊंगी पूजा का जो यह लोग का मंतर तो सुनिए आपलो. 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 तो यह था मेरा घर का पूजा चोटा सा मैं दिखाने की कोसिस करूँ कि जादा नहीं दिखा पाईगी कि पूजा मैं भी बैठी ती और सब लोग इसलिए कैमरा तो नहीं कर पाई जो छोटा सा मैं दिखाई हूं जरूर कमेंट करके बतेगा क्यासा लगा और आज के लिए बस इतना ही यह चोटा सा ब्लॉक था जरूर बो बतेगा कि कैसा लागा यह मंतर बच्चे लोगों का कैसा लगा यह जरूर बतेगा तो मिलते हैं नहीं कोई वीडियो पर तो बाई